तो बहुत दिनों के बाद एक नया wrestling game mobile device हो के लिए release हो चुका है और इस बाद WWE के तरफ से नहीं AEW के तरफ से game को release किया गया है जिस game का नाम है AEW Rise to the Top लेकिन unfortunately इस game को इंडिया में अब तक तो release नहीं किया गया है जब तक इस वीडियो को बना रहे हैं लेकिन टिंसर नहीं यार भाई वीडियो लाए मतलब आपको solution भी बताएगा इस game को download करके कैसे खेलना है और game कितना अच्छा है gameplay के साथ आपको end डग तो पता चल जाएगा तो आगे बढ़ने से पहले कहीं भी वीडियो पसंद आ जाता है तो like ठोग देना, share कर दो इस game को अपने दोस्तों के साथ और चल उनको भी subscribe कर सकते हो इसी तरह से नहीं नहीं गेम का gameplay वीडियो देखने के लिए और उससे download करना भी तो सिखाते है बोनस point ना? तो सबसे पहले गेम की बारे में थोड़ा बहुत हम जान लेते हैं AEW Rise to the Top को publish किये है East Side Game Studio और obviously सुदू से तो आप gameplay देख पा रहे हो काफी सारे दोस्तों भी इस टाइप का गेम खेलना पसंद नहीं होगा लेकिन काफी सारे ऐसे दोस्त भी है जो इस टाइप का गेम को खे लाई होगा तो AEW Rise to the Top भी एक सिमुलेशन टाइकून टाइप का गेम है और अच्छी बात है कि अगर आप आफ लाइन भी रहतो इन गेम आपका प्रोग्रेशन चलता रहेगा गेम टोटली ऑनलाइन है आपको ऑनलाइन रहते हुए ही गेम को खेलना पड़ेगा AEW के जितन को भी अनलॉक करके money जो है आपको income करना है और उसी income को यूज करके जितनी भी सारे पर एपिसोड के अरेना को आप अपक्रेड भी कर पाओगे गेम में आपको events मी मिलेगा खेलने को और main feature जो है एपिसोड का जितनी सारे टाक्स आपको दिया जाएगा उसे अगर आप सही तेरी के से complete करते हो सबसे पहले तो rewards आपको मिलेगा और particular उस एपिसोड को आप complete कर पाओगे और जैसी आप एपिसोड को complete करते हो जितनी भी सारे अरेना आप unlock कियो हो वो reset हो जाएगा देन फिर से आपको सुरू से शुरू से सुरूआत करना पड़ेगा सिंपल से आपको गेम का concept समझा दो तो अगर आप Tycoon टाइप का गेम खेले हैं अपने Android डिवाइस में ये AEW Rise to the Top भी कुछ उसी तरह का गेम है और इसके अलावा PvP का भी option मिल जाता है यानि player versus player का अगर आप उसमें अच्छा खेलते हो जीतते हो तो leaderboard में भी आप टॉप कर पाओगे अच्छे खासे rewards लेने के लिए wrestling game है तो combat तो होगा ही जी हाँ आप इसमें combat तो कर सकते हो लेकिन आपको सिर्फ देखना पड़ेगा सिर्फ manage करने का option आपको इसमें दिया जाएगा हाला कि main event के आलावा आप दूसरे matches को control नहीं कर सकते हैं सिर्फ आपको ऊपर से view मिलेगा arena में क्या कुछ चल रहा है तो cool मिलाके देखा जाएतों कुछ इसी तरह का game है ज्यादा expect मत करना game से तो अगर आपको इस टाइप का game खेलना पसंदी आपको recommend भी नहीं करूंगा लेकिन फिर भी आप इस game को एक बाद try करना चाहते हो तो simply आपको tap-tap में जाना download करने का एक ही option मिलता है आपको सिर्फ वसिप tap-tap का जैसी कि आप screen में देख पा रहे हो अभी के लिए इस game को सिर्फ वसिप France, Italy उसके अलावा different countries के shortcut name दिये हैं आप इसमें पढ़ के पता लगा सकते हो tap-tap में game का application size ये 150 MB और in game आपको अलग से 19 MB डाउनलोड करना रहते हुए game का size भी ज्यादा कुछ बड़ा नहीं है graphics देख जाए तो ठीकी ठाक है खेलने लायक है लेकिन जितनी भी सारे superstar आप एगी डवलो के use करना चाहते हैं इस game से वह आप कर पाओगे समझ रहो जी हाँ ओविस लिया समझ तो चुके होंगी इतना अच्छ से आप से जाके सर्च कर सकते हो लेकिन उसके लिए भी आपको टैप टाप एपलिकेशन तो अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर ही लेना होगा क्योंकि डाइरेक्ली आपको website से टो डाउनलोड इस game को नहीं कर पाओगे तो पूल मिला कि इस चोड़े से gameplay वीडियो में AEW Rise to the Top के ब पसंद करोगे और साथ में वीडियो पसंद आया तो लाइक करके जाना शेयर कर दो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ताकि रीज बढ़ पाए सपोर्ड मिल्क पाए यार करना और साथ में चैलन को भी लगे हाथो सब्सक्राइब कर सकते हो साइट के लोगो बटन को दबाके तो चलो गार मिलते हैं एक सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए घट बाए